इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए. बताय गए डोस से अधिक न लें क्यूंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसान दायक असर हो सकता है. अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं, तो याद आने पर इसे तुरंत लें. अगर आप बहतर महसूस कर रहे है तो भी इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए. इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है. Some common side effects of this medicine are nausea, vomiting, diarrhea, indigestion, ETC. अगर इन में से कोई भी side effect बढ़ जाते हैं, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए. अगर आपको किसी allergic reaction, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस फूलना, आदिक का अनुभव होता है, तो आपको तुरंत चिकित सकिया मदद लेनी चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास्थ समस्या के लिए कोई दवा ले रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्ष करना चाहिए. शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है आमतोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए ठीक होने की रफतार बढ़ाने के लिए आपको पर्याप ताराम करना चाहिए साथ ही सेहत के लिए अच्छा आहार भी लेना चाहिए और खूब सारा पानी पीना चाहिए आपके शरीर पर इस दवा के असर को जानने के लिए आपका डॉक्टर कुछ लेबोरेटरी और डाइगनॉस्टिक टेस्ट के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद